हेलो स्टूडेंट, आज हम मध्य प्रदेश की एक ऐसी महिला शख्सियत की बात करने जा रहे हैं जिन्होंने न केवल मध्य प्रदेश का बल्कि देश का नाम रोशन किया है और लोगों को एक नया रास्ता दिखाया है। तो वो हम बात करने जा रहे हैं आपका लहरी बाई के बारे में। किसके बारे में बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं लहरी बाई के बारे में। और ये लहरी बाई कौन है, इनके बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति ने इनको सम्मानित किया है। लहरी बाई को राष्ट्रपति ने सम्मानित किया है। ये कौन है लहरी बाई? ये कृषक हैं, एक एक कृषक हैं लहरी बाई, मध्य प्रदेश की रहने वाली हैं और इनको राष्ट्रपति महामहिम श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के द्वारा सम्मानित किया गया और ये आपके कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के उपस्थिति में इनको सम्मानित किया गया। ये आपकी ये लहरी बाई हैं, ये हमारे महामहिम राष्ट्रपति हैं, ये हमारे कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी हैं। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले की कृषक लहरी बाई को सम्मानित किया है और इनको आपका वर्ष 2021-22 का कौन सा पादप जीनोम संरक्षक किसान सम्मान दिया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए कि आपका लहरी बाई को कौन सा सम्मान दिया गया। तो ये वर्ष 2021-22 का पादप जीनोम संरक्षक किसान सम्मान दिया गया है। और ये पूछा जा सकता है कि जो लहरी बाई हैं वो मध्य प्रदेश के किस जिले की हैं, तो वो आपका डिंडोरी जिले की हैं। श्री अन्य प्रजातियों के संरक्षण और संवर्धन के लिए ये आपका सम्मान दिया गया है इनको। और इसमें सम्मान स्वरूप यानी कि आपका डेढ़ लाख रुपए आपका और साथ में प्रशस्ति पत्र और स्मृति चिन्ह दिया गया है। ये कार्यक्रम जो आयोजित किया गया वो नई दिल्ली केसी सुब्रमण्यम ऑडिटोरियम में किया गया। कहाँ पर? नई दिल्ली में केसी सुब्रमण्यम ऑडिटोरियम में ये सम्मान समारोह आयोजित किया गया। इस सम्मान समारोह में आपके मुख्य जो थे कृषि मंत्री आपके नरेंद्र सिंह तोमर उपस्थित रहे और ये सम्मान किसके द्वारा दिया गया? राष्ट्रपति आपका श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के द्वारा दिया गया। ये लहरी बाई कौन है? लहरी बाई आपके डिंडोरी जिले की आपकी बजाग जो तहसील है वहां की रहने वाली हैं। इन्होंने क्या काम किया वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बैगा समुदाय की सहायता से, यानी कि आपका एक बहुत बड़ा जनजाति समुदाय है मध्य प्रदेश का बैगा जनजाति, इस बैगा जनजाति की सहायता से उन्होंने कोदू, कुटकी, सांबा, कांग, सिकिया, मड़ुआ, और श्री अन्न प्रजातियों का एक उन्होंने सीड बैंक विकसित किया है। यानी कि आपके जो मिलेट्स हैं, यानी कि मोटे अनाज हैं, जो जनजातीय क्षेत्रों में खास करके विकसित होते हैं, वहाँ उपजाए जाते हैं। आपका कोदो, कुटकी, सावा और कांग, सिकिया, मडुआ, ये अनाज बोले जाते हैं, यानी कि आपके ऐसे अनाज हैं जो मिलेट है, यानी कि मोटे अनाज होते हैं। इनको यानी कि विकास करने के लिए आपका सीड बैंक यानी कि इनके द्वारा बनाया गया है। तो वहाँ पर आपका बैगा जनजाति और भी उस क्षेत्र के लोग हैं, काफ़ी लाभान्वित हो रहे हैं और ये आपका देश के लिए आपको बहुत बड़े एक प्रोटीन उत्पादक जो खाद्यान्न है उनका उत्पादन किया जा रहा है। इसीलिए उनको यानी कि सम्मान समारोह यानी कि ये पुरस्कार दिया गया है। चलिए, thank you.